तो गुड इवनिंग दोस्तों, आज हम फिर से आपके सामने आए हैं और एक खुशखबरी आपके लिए लेके आए हैं। और जहाँ तक मुझे लगता है कि काफ़ी लोगों को इसके बारे में पता चल गया होगा, लेकिन जिनको नहीं पता चला है तो उनके लिए तो हम हैं ही, अवेलेबल हैं हम। और जैसा कि आपको पता है कि मेरा भी चेहरा बड़ा खिलखिला सा है। मैं जो जो उम्मीद कर रहा हूँ कि जो लोग ये वीडियो देख रहे हैं वो भी जो मैं न्यूज़ बताऊँगा उसके लिए, उसको सुन के आप लोग बहुत एक्साइटेड होंगे। और ये जो इन्फॉर्मेशन है, ये जो इन्फॉर्मेशन ही ऐसी है कि आपके लिए ये बहुत बड़ी एक अपॉर्चुनिटी लेके आई है लाइफ में। जैसा कि मैंने लिखा हुआ है पीछे, ग्रेट अपॉर्चुनिटी। तो ख़ास करके जिन लोगों ने, हम जो सीईटी से जुड़े हुए हैं साथ में, जिन लोगों ने सीईटी का एग्ज़ाम दिया है, है ना, जीईटी सीईटी के अंदर जो हमारी Junior Accountant की और TRA की जो पोस्ट है, उन पोस्ट के अंदर करंटली अभी अभी दो दिन पहले की ये कटिंग है न्यूज़पेपर की। मैं आपको न्यूज़पेपर की कटिंग भी दिखा देता हूँ। तो ये हमारी जो न्यूज़पेपर की कटिंग है, इसके अंदर साफ साफ लिखा हुआ है कि कनिष्ठ लेखाकार के 4911 पद होंगे शामिल। पहले कितने थे? लगभग 1900 पद थे और अब 4911 हो गए हैं। लगभग देखा जाए तो अब 2000 का पद जो है इंक्रीमेंट हुआ है। और ये मैंने अपने पिछले वीडियो में आपको बताया भी था कहीं ना कहीं कि देखो बेटा, ये बजट ईयर है, ये चुनावी ईयर है, बजट हमारा आने वाला है, कुछ दिनों में ही बजट आने वाला है, है ना। तो जो गवर्नमेंट है, तो गवर्नमेंट को भी काफ़ी अपने बजट को लेके चुनावी साल होता है तो उनको काफ़ी उम्मीदें होती है, है ना। जो युवा, जो जितना स्टेट का युवा है उनको काफ़ी उम्मीदें होती हैं, काफ़ी जो जनता है उनको उम्मीदें होती हैं। और गवर्नमेंट का ये एक एक पॉलिटिकल एक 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 स्ट्रेटजी भी होती है कि आप जितना ज़्यादा रोज़गार का जितना रोज़गार की उम्मीदें बढ़ाएंगे, जितना रोज़गार को आप आगे लेके जाएंगे, जितना है ना, जितना वैकेंसी के लिए डोर खोलेंगे, जितने रास्ते खोलोगे आप, उतना ही आपके लिए प्रोग्रेसिव रहेगा और आपको इलेक्शन में फ़ायदा ही मिलता है इस चीज़ का। और मैंने पहले भी कहा था कि जो 1900 पद हमारे हैं इसके अंदर इंक्रीमेंट होगा। बहुत लोग जैसे जब खास करके जब हमने सीईटी दिया था, हमने एनालिसिस बनाया था कि कितना कट ऑफ स्कोर रहेगा, कितना रहेगा। मैंने पहले भी कहा था कि लगभग fifty five, fifty to fifty five के परसेंट कट ऑफ रहेगी उस चीज़। लेकिन जो कट ऑफ को लेके जिन लोगों ने अपना बीपी बढ़ाया हुआ था काफ़ी टाइम से, अब उनके लिए थोड़ी राहत है। और राहत से ज़्यादा मैं बताता हूँ अपॉर्चुनिटी। अपॉर्चुनिटी ये ऐसी है, ये लाइफ टाइम में हर किसी को नहीं मिलता है। और ये कोई रेगुलर भर्ती नहीं है जो हर एक साल दो साल में आ रही है वापस, है ना। ये वो भर्तियाँ नहीं है, ये भर्तियाँ सालों में आती है। और जो मौका ये आपको देके जाएगी, जो आपकी लाइफ को सेटल होने का जो मौका मिल रहा है, इसको आप वापस ना गंवाएं। मैं पहले भी आपको वो कह ही चुका हूँ, भाई सजेशन दे चुका हूँ कि सीईटी के आप रिजल्ट की टेंशन ना लीजिए, बहुत लोगों को पास करेंगे, आप बेफिक्र रहिए, है ना। आप लोग जो जो खास करके जो कॉमर्स वालों की जो टेंशन बढ़ गई थी, सर हम तो ये हमारा बैकग्राउंड का नहीं है, तो अब ये न्यूज़ देख के आप लोगों को थोड़ा सा, और सबसे मेन चीज़ क्या है, जो ये 499 पोस्ट है, देखो बेटा लगभग 1900 तो पहले थी, ठीक है। अब 1900 के अंदर लगभग देखा जाए तो लगभग 2000 और ऐड कर दिए, ठीक है, 2000 लगभग ऐड कर दी तो मतलब 2000 तो क्या 2000 से ज़्यादा है, 2000 प्लस है। अब इससे क्या होगा कि जो 1900 थे, मैंने कट ऑफ का एनालिसिस जो किया था वो 1900 के हिसाब से किया था, है ना। और अब जो मैं बता रहा हूँ वो इस 2000 को ऐड करके बता रहा हूँ। तो जिन लोगों का थोड़े बहुत नंबर कम भी थे तो अब आप लोग बेफिक्र रहिए, अब आप लोगों के पास एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल गई है आपको, है ना। तो और इस अपॉर्चुनिटी को आपको गंवाना नहीं है, ये बार बार नहीं आएंगे मौके। काफ़ी लोगों को तो इन्फॉर्मेशन मिल भी गई होगी, मैं बता रहा हूँ काफ़ी लोगों ने तो अपनी कमर कस ली है, ले गए हैं वो अपनी अपनी सारा मटेरियल वटेरियल सब ले लुआ के और सब कुछ तैयारी में लग गए हैं, उन्होंने स्ट्रैटेजी बना ली है। और मैं इसके ऊपर एक स्ट्रैटेजी वीडियो अलग से लेके आऊँगा कि आपको अब आगे की स्ट्रैटेजी कैसी है, कितना समय रहेगा। और बेटा सीईटी का रिजल्ट कल, जैसे हमारी आज एक सीईटी ट्वेल्थ का जो एग्जाम हुआ है कल होगा और ग्यारह तारीख होगा, है ना। और ये जैसी ये प्रक्रिया जैसी पूरी होगी, फिर रीट का एग्ज़ाम है, रीट का जैसी एग्ज़ाम खत्म होगा हाथों हाथ सीईटी का ये लोग ग्रेजुएशन वाले का रिजल्ट निकाल देंगे। और जब उसका रिजल्ट आ जाएगा तो रिजल्ट आते ही बहुत ही ज़्यादा जल्दी ये लोग junior accountant TRA की ये लोग जो है नोटिफिकेशन आउट कर देंगे। और नोटिफिकेशन आउट होने के बाद समय नहीं मिलता, है ना। और जो आज से तैयारी कर रहा है सिलेक्शन तो उसी का होगा, नोटिफिकेशन आने के बाद तो पूरी दुनिया तैयारी करती है, उसका कोई खास मतलब नहीं है ना। वो तो एक तरह की भेड़ चाल हो गई। हाँ भाई तो किसकी तैयारी कर रहा है, मैं junior accountant की तैयारी कर रहा हूँ, आजकल मार्केट में कौन सी पोस्ट आई हुई है, ये आई हुई है, इसकी कर ले, बहुत अच्छी है। लेकिन मैं आपको ये चीज़ जो बता रहा हूँ, जो आज से लग गया है, मैं कह रहा हूँ पुराने इस एक महीने को भी जो जो स्ट्रेस ले निकाला है, स्ट्रेस में निकाला है, खास करके जनवरी का महीना, उसको ही भुला दो। अब ये नया महीना है 2023 को, ये 2023 की सबसे बड़ी अपॉर्चुनिटी है, है ना। और इस प्लेटफॉर्म पे आपको बहुत सारा कंटेंट सब कुछ मिलेगा, है ना। आपको सारी गाइडेंस, सारी हेल्प, सब कुछ मटेरियल, सब कुछ एक एक नंबर मिलेगा और आप उसको फॉलो करिए। उसको उसके ऊपर आप जितना मेहनत करेंगे, अपने ऊपर जितनी प्रैक्टिस करेंगे, जितनी मेहनत करेंगे, उतना ही आप रोज़, मैंने जो कंसेप्ट बताया ना, आपकी एक दिन की पढ़ाई आपको दस बच्चों से आगे ले जा रही है। इस कंसेप्ट को आप दिमाग में घुमाइए और लगे रहिए। और जितना आप देखिए, आप एक दिन पढ़ाई ना कर रहे हैं, नहीं कर रहे, आप दस बच्चों से डायरेक्ट पीछे हो रहे हैं। ये मैं मेरा पर्सनल ये व्यू है और ये सच है, प्रैक्टिकल चीज़ है। मैं अपने स्टूडेंट्स को प्रैक्टिकल चीज़ ही बताता हूँ, हवा हवाई बातें करने से मुझे कोई मतलब नहीं है, ठीक है। और ये लास्ट अपॉर्चुनिटी है, ठीक है। और ये खास करके ये जो अकाउंटिंग जो एरिया है, अकाउंटिंग डिपार्टमेंट जो कॉमर्स का जो फील्ड है, उसके अंदर ऐसी पोस्ट लग हमको बार बार देखने को नहीं मिलती, है ना। तो ये once once in a blue moon वाली बात हो गई, काफ़ी दिनों बाद जो देखने को मिलती है, है ना। और इसको अपॉर्चुनिटी को आप बहुत अच्छी मानिए, बहुत अच्छी जॉब है।
बहुत अच्छी रेपुटेशन है, है ना, अच्छा काम है ये, ये बहुत, ये सोसाइटी के लिए अच्छा काम है, ये ये गवर्नमेंट के लिए अच्छा काम है, ये हमारे देश के लिए बहुत अच्छा काम है, है ना। आप बहुत लोग अपनी अपनी जॉब से अनसेटिस्फाइड रहते हैं, लेकिन ये जॉब ऐसी है कि इसमें आपको सीखने को मिलेगा, करियर ग्रोथ है। और इस 2000 के पोस्ट को आप देख के अगर आपके अंदर अब आग ना लगे ना, तो फिर आग लगेगी नहीं। जोश आ जाना चाहिए, जोश कि अब मुझे तो इसके बस मैं इसके पीछे पड़ जाऊंगा, कैसे ना निकले ये पेपर, कैसे ना निकले, निकलेगा ये तो पीछे पड़ जाएंगे हम तो, ठीक है। और देखो अब मैं कुछ थोड़ी बहुत चीज़ें आपको एक्स्ट्रा बता देता हूँ कि जैसे कि मैंने आपको कटिंग दिखाई दी है, ठीक है, फोर नाइन नाइन पद है इसके अंदर, ठीक है। और सी टी बारहवीं स्तर की परीक्षा कल से है, चार पाँच ग्यारह खत्म सी टी बारहवीं, उसके बाद में रीट, उसके बाद में सीधा मैं कह रहा हूँ आपको सी टी ग्रेजुएशन का रिजल्ट भी बहुत जल्दी आएगा, बहुत जल्दी आएगा, क्योंकि इनकी प्रायोरिटी है। लोगों ने चैलेंज किया था इनको, बहुत लोगों ने चैलेंज किया है, ऑपोजिशन ने भी चैलेंज किया कि आप सी टी क्यों करवा रहे हो सी टी, तो इन्होंने एज अ चैलेंज सी टी को लिया है और ये सी टी को जल्दी इसका रिजल्ट डिक्लेयर करेंगे। जितना जल्दी रिजल्ट डिक्लेयर करेंगे उतना जल्दी नोटिफिकेशन आएगा TRA junior accountant का। और जो TRA junior accountant का जो सिलेबस है वो ऐसा नहीं है कि आप एक महीने में पढ़ के चले जाओ, क्योंकि रेगुलर सिलेबस नहीं है, वो अलग सिलेबस है, हटके सिलेबस है। काफ़ी लोग नहीं होता कि भाई आप कहते हैं कि आप आर एस की तैयारी करिए, आपका वीडियो पटवारी ऐसा ही सब निकल जाएगा। तो ये थोड़ा लीक से अलग सिलेबस है इसका, थोड़ा सा, है ना, तो उसके लिए आपको थोड़ा सा अलग मेहनत भी करनी पड़ेगी। ये ऑनगोइंग Regular Courses, रेगुलर भर्तियाँ वाला ये इसका सीन नहीं है, ये थोड़ा सा अलग चीज़ है। आपको मेहनत भी अलग है, स्ट्रैटेजी भी अलग है, इसका way way of way forward way way forward भी इसका थोड़ा सा अलग रहेगा, ठीक है। अब मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ कि भैया लगभग फोर नाइन नाइन वन पोस्ट है। अब सी ई टी के अंदर मैंने जो बताया था कि मैं मान मैं मैं ऐसा मान लेता हूँ कि इंटू इसका फिफ्टीन करो ना, फिफ्टीन तो मैं तो कहता हूँ कम मानता हूँ मैं इसका, ठीक है, मैं तो इसका इंटू ट्वेंटी फाइव करूँगा अब, क्योंकि जो देखो ये ट्वेंटी फाइव का रीज़न है, ये ट्वेंटी फाइव ऐसे हवा बात नहीं है, इसका रीज़न है। इसका रीज़न ये है कि सबसे मेन रीज़न इसका यही है कि दिस इज़ इलेक्शन ईयर, ये चुनावी साल है। इस वो कोशिश उनकी यही रहेगी कि आगे उनको नौकरी लगे, वो पास हो या ना हो, एक मौका तो आपको देंगे ही देंगे वो सी ई टी पास करवा के, ठीक है। अब इसका जो भी डिजिट आता है वो मैं यहाँ लिखूंगा नहीं, आप लोग इमेजिन कर लीजिए और खुश होइए, इस चीज़ को पॉजिटिव में लाइए, ठीक है। आपको मौका मिल रहा है। जो लोग मुझे क्वेरी जिनकी आती थी कि सर मेरा थोड़ा कम स्कोर है, मेरा एक सौ तीस आ रहे हैं, मेरे सौ आ रहे हैं, मेरे एक सौ दस आ रहे हैं, है ना, मैं बहुत पास हूँ सर, मैं ऑन बॉर्डर लाइन पे हूँ, मैं क्या करूँ। आप लोग टाइम वेस्ट मत करिए। एक दिन मैंने बताया ना कंसेप्ट, एक दिन नहीं पढ़ना दस बच्चों से पीछे हो रहे हो आप, और एक दिन पढ़ना दस बच्चों से आगे हो रहे हो आप, ठीक है। आपको खुद को नहीं पता कि कौन किस कोने में बैठ के कितनी मेहनत कर रहा है एक पद के लिए।
जिसको आपके पाने की भी इच्छा है। तो बिना मेहनत तो आपसे ये नहीं होने वाला, मेहनत तो बेटा करनी पड़ेगी, ठीक है। और अभी से लग जाओ, सारा कंटेंट सब कुछ मिलेगा आपको, कंटेंट की आप बेफिक्र रहिए। आप सिर्फ दिमाग में ये बनाइए कि मुझे तो ये क्रैक करना है, एट एनी कॉस्ट मुझे तो ये क्रैक करना है। आपको बहुत जल्द सब कुछ कंटेंट वंटेंट सब कुछ मिलेगा आपको, ठीक है। Pankaj sir, Sandeep sir, Bharat sir आपको गाइड कर रहे हैं रेगुलरली, उसको उनकी उसकी उनकी गाइडेंस में रहिए आप, आपको सारा यहाँ पे इस चैनल के ऊपर सारी गाइडेंस मिलेगी, ठीक है। अब आज फेब फोर्थ फेब है, ठीक है। चार दिन तो मेरे को लग रहा है कि खुशी में निकल गए होंगे बच्चों के, जो पढ़ रहा है उसकी अच्छी बात है, लगा रहे। जो चार दिन में जिन्होंने चार दिन में जिन्होंने खुशियाँ मनाई कि यस Junior Accountant की पोस्ट के हमारे पोस्ट बढ़ गई है, अब तो हम निकाल लेंगे, अब तो हम ये कर देंगे, अब तो हम वो कर देंगे, तो चार दिन तो तुमने निकाल दिए, ठीक है। अब आगे मैं मानता हूँ मोटा मोटी भाई पच्चीस दिन बचे हैं। अब ये पच्चीस दिन जो है ये इस खुशी में नहीं निकालने हैं कि पोस्ट आ गई है अब तो हम क्लियर कर लेंगे, नहीं बेटा, बहुत जनता पढ़ भी रही है, है ना। तो आपको तो अगर उनसे कम्पीट करना है तो ये पच्चीस दिन वेस्ट नहीं होने चाहिए भैया, तो आपको हंड्रेड परसेंट यूज़ लेना है। अब वो हंड्रेड परसेंट यूज़ क्या कैसे लेना है, ठीक है, इसके लिए मैं एक अलग से स्ट्रैटेजी वीडियो भी लेके आऊँगा, पूरा समझाऊंगा आपको कि आपको किस महीने में क्या करना है, है ना, कैसे आपको लेके चलना है सारे सब्जेक्ट्स, क्योंकि पैरेलल है ना, दो पेपर है हमारे पास, एक कॉमर्स का भी है, एक जीके का पेपर भी है, हमको उसको भी लेके चलना है, जीके वाले को भी लेके चलना है। तो पैरेलल पढ़ाई कैसे करनी है दोनों को साथ लेके, वो भी मैं आपसे डिस्कस कर लूँगा एक अलग वीडियो के अंदर, है ना, स्ट्रेटेजी वीडियो के अंदर। अभी बस आप ये है कि ये जो पच्चीस दिन है ना, इसका यूटिलाइज करो आप। सिलेबस निकालो, सिलेबस अवेलेबल है, सिलेबस टेलीग्राम वीडियो के अंदर उसको डाला हुआ है, आप उसको देखिए, सर्च करिए हमको आगे क्या करना है पच्चीस दिन के अंदर। उस पच्चीस दिन के अंदर, इन पच्चीस दिन के अंदर उन सिलेबस के अंदर जो जो आप कर सकते हो या जो आपको आता है, जिसमें आप कंफर्टेबल हो, आप पहले उसको निपटा लो। आप डिफिकल्ट चीज़ में जाओ मत, जो कंफर्टेबल है, जिसको आप पहले कर सकते हो, उसको आप पहले कर लो, ठीक है। तो इस ये मैं इसलिए कह रहा हूँ कि देखो काफ़ी तो स्ट्रेस इसलिए हो जाता है कि हम अभी शुरू शुरू में हम कितना करें कि सर अब अब हम ये अब हम स्टार्ट कहाँ से करें, तो स्टार्ट वहीं से करो जो जो सबसे ईजी लगता है आपको, जिसमें आपको लगता है कि इसमें तो मैं मतलब ये मैंने पढ़ा हुआ है, इसमें मैं कंफर्टेबल हूँ, इसको मैं दो बार पढ़ लूँगा तो मुझे चीज़ें समझ में आ जाएगी। चाहे आप कॉमर्स का कोई कोई भी सब्जेक्ट ले लीजिए, ठीक है, चाहे आप जीके ले लीजिए, चाहे आप कोई भी मतलब कोई भी रीजनिंग, कंप्यूटर, बहुत सारे सब्जेक्ट्स है, हिंदी है, इंग्लिश है, मैथ्स है, कोई भी ले लीजिए, नंबर तो आपको सब देंगे, पच्चीस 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 सबके क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है। ऐसा तो है नहीं कि किसी एक सब्जेक्ट की बहुत ज़्यादा वेटेज है, वेटेज तो लगभग एक ऊपर वाले व्यू से देखो ना तो लगभग सबका बराबर है, ये वाला हाल है। ऐसा तो है नहीं कि ये बड़ा है या ये छोटा है, ये सारे बराबर है।
ठीक है। तो अब आपको क्या, क्या करना है, पहले इसको भरना है। कोई भी सब्जेक्ट हो आपकी पसंद का, जो आपको सबसे कंफर्टेबल हो। आप कंप्यूटर ग्रेजुएट हैं तो आप कंप्यूटर उठाइए, आप इंग्लिश ग्रेजुएट हैं तो आप इंग्लिश इंग्लिश उठाइए। आपको लगता है कि मैं जीके में अच्छा हूँ, जीके उठाइए। कॉमर्स में अच्छा हूँ तो कॉमर्स का कोई सब्जेक्ट उठाइए, ठीक है। आप उसको ख़त्म करिए, फिर आप इसको ख़त्म करिए, फिर आप इसको ख़त्म करिए, फिर आप इसको ख़त्म करिए। ऐसे करते करते भाई इसका टारगेट बना लीजिए दस दिन का, ठीक है। इसका टारगेट बना लीजिए, छोटा सब्जेक्ट है, आपको लगता है मैं ये इसमें मैं थोड़ा सा एक्सपर्ट हूँ, इसमें इसको मैं फटाफट कर लूँगा, इसको आप पाँच दिन में ख़त्म ख़त्म कर लीजिए, ठीक है। आपको लगता है ये मैं थोड़ा टाइम लगेगा तो पंद्रह दिन में ख़त्म कर लीजिए। ऐसे करते करते आपका जो कॉन्फिडेंस है वो बहुत बूस्ट हो जाएगा और ऐसे करते करते ये सर्कल बन जाएगा पूरा। और आपको देखते ही देखते आपको पता ही नहीं चलेगा कि आपने इतनी मेहनत की है और इस मेहनत से मैंने ये पूरा लगभग एक बार ये कर लिया है। इसका मैं डिटेल पूरा एक अलग से लेके आऊँगा जिसमें पूरा समझाऊंगा आपको कि कब कैसे क्या करना है, कौन कौन सा बच्चा किस चीज़ में कंफर्टेबल होगा, किस में नहीं होगा। और खुद आपको खुद को पता है, जो ये वीडियो देख रहे हो अभी, आपको खुद को पता है कि आप किस चीज़ में ज़्यादा कंफर्टेबल हो, कौन से सब्जेक्ट पे आपकी कमांड है जिसको आप पहले निपटा सकते हो, है ना, ताकि वो बाद में आपके लिए सरदर्द ना रहे। उस पर लास्ट में अगर आप प्रैक्टिस करोगे, थोड़े बहुत क्वेश्चन लगा लोगे, एम सी क्यूज़ लगा लोगे, तो आपका इसमें मामला अच्छा हो जाएगा, है ना, आपको नंबर भी अच्छे मिल जाएंगे। मैं आपको सिर्फ अभी एक ही चीज़ कहने आया हूँ कि देखो बेटा, अमृत बन के आया है ये, हाँ, खासकर कि जो कॉमर्स वाले बच्चे सुन रहे हैं के लिए तो ये अमृत बन के आया है, ठीक है। बेटा जेएन का भी एग्ज़ाम होता है, जूनियर का भी एग्ज़ाम होता है, उसके अंदर कॉमर्स वाले अलाउड नहीं होते, आर्ट्स वाले भी अलाउड नहीं होते, सिर्फ और सिर्फ टेक्निकल बैकग्राउंड वाले के अंदर एलिजिबल होते हैं, ठीक है। और junior accountant के लिए सब एलिजिबल है। तो मैं इसके लिए ये कह रहा हूँ, चाहे कॉमर्स बैकग्राउंड का हो, चाहे किसी दूसरे बैकग्राउंड का हो, लेकिन वो अपना करियर, अपना अपना अपने आप को आगे आने वाले दस साल में जहाँ देखना चाहता है, अगर वो अकाउंटिंग बैकग्राउंड में देखना चाहता है अपने आप को, है ना, सब भाई मैं गवर्नमेंट सेक्टर के अंदर बात करूँ या किसी भी अंदर बात करूँ, खासकर गवर्नमेंट सेक्टर के अंदर अगर आपको अकाउंटिंग की डिपार्ट अकाउंटिंग के डिपार्टमेंट के अंदर अगर आपको अच्छा काम करना है, बहुत अच्छी पोस्ट है ये, बहुत अच्छा करियर ग्रोथ मिलेगा, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, मेहनत कर लो। मैं कह रहा हूँ ना, मैंने आपको पहले वीडियोज़ में भी कहा है, इस साल इतनी भर्तियाँ आएगी, मतलब इतनी अच्छी अच्छी भर्तियाँ आएगी, आपको खुद को समझ में नहीं आएगा क्या करोगे आप। बहुत लोग भटकेंगे, मैं कह रहा हूँ आपको, बहुत लोग भटकेंगे कि मैं सर ये भी कर लेता हूँ, ये भी कर लेता हूँ, वो दो नाव में ऐसे सवार होंगे और दोनों में डूब जाएंगे। अभी इस पर फोकस करिए आप, ये अपॉर्चुनिटी बहुत अच्छी है, इस पर आप जितना जल्दी जितना जल्दी लग जाओगे उतने, मैंने बताया ना, दस दस बच्चे ठीक लगाते रहिए आप, दस बच्चे आज हो गए, दस बच्चों से मैं आज आ गया हूँ, दस बच्चों से, ये आपको हेल्प करेगा, कॉन्फिडेंस बूस्ट होगा इससे आपका, ठीक है। आपको लगेगा कि हाँ मैं जो पढ़ रहा हूँ वो मुझे समझ में आ रहा है, मैं आगे चल रहा हूँ, मैं आगे बढ़ रहा हूँ, ठीक है। बाकी हम इस platform team C A one exam dot in पे हम आपको गाइडेंस देते रहेंगे, Pankaj sir, Bharat sir, Sandeep sir आपको हेल्प करते रहेंगे।
ठीक है, आपको कंटेंट मिलता रहेगा, आप रेगुलर बने रहिए। मैं आगे स्ट्रैटेजी वीडियो भी लेके आऊँगा, ठीक है, आपको बताता रहूँगा, आपके बीच में कंटिन्यूसली मैं आता रहूँगा कि आपको कब, क्या, कितना और कैसे पढ़ना है। ठीक है, हमको बहुत ज़्यादा पढ़ना नहीं है इसके, इस ख-, इस एग्ज़ाम की खासियत ही यही है कि ये एक्सपर्टीज़ मांग ही नहीं रहा है, ये बेसिक लॉजिकल मांग रहा है, बेसिक और लॉजिकल मांग रहा है, ताकि जिस डिपार्टमेंट में आपको भेजा जा रहा है वहाँ पे आप गलतियाँ ना करें। ठीक है, ये एक बहुत अच्छी करियर अपॉर्चुनिटी है, इसको आप सस्ते में और मजाक में और हल्के में ना लें। ये टू, टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री की मेरे हिसाब से सबसे अच्छी खुशखबरी यही है। किसी के लिए खुशखबरी कुछ और आई होगी, लेकिन हम ये कह रहे हैं स्टूडेंट्स के लिए जो कि अपने आप को बहुत अच्छा मतलब करना चाहते हैं लाइफ के अंदर, कुछ मेहनत करना चाहते हैं, कुछ मुकाम पाना चाहते हैं, है ना, अपने आप को स्टेब्लिश करना चाहते हैं समाज में या किसी भी लेवल पे, आप इसके पीछे पड़ जाइए, हाथ धो के पीछे पड़ जाइए। आप बहुत लोगों के पीछे पड़ते होंगे, बहुत चीज़ों के पीछे पड़ते होंगे, भी आप इसके पीछे पड़ जाइए, आपकी लाइफ सेट हो जाएगी। ठीक है, मैं आज तो आपसे अलविदा चाहता हूँ, लेकिन मैं वापस आऊँगा आपके बीच में, एक स्ट्रैटेजी वीडियोस भी हम लेके आएंगे और हम आप क्वेरीज डालते रहिए कमेंट में, मैं सॉल्व करता रहूँगा, जैसे जैसे मुझे टाइम मिलता रहेगा मैं आपको बताता रहूँगा। ठीक है, और मैं लास्ट में भी आपको ये चीज़ कह रहा हूँ कि बहुत लोग होंगे कि पोस्ट देख रहे हैं कि यार फोर थाउजेंड नाइन हंड्रेड वन ग्यारह ये पोस्टें आ गई है। ठीक है यार, डी सी में सत्रह हज़ार है, एल डी सी में बीस हज़ार है, उसमें इतनी है, उसकी करते हैं। अरे करते हो, लेकिन इसको एक बार आप थोड़ा सा एनालाइज करके इस चीज़ को देखो कि ये कितनी मतलब कितनी अमृत बन के आया है ये आपके लिए 2023 में। इस पो-, ये पोस्ट कोई रोज़ रोज़ नहीं आती, ये बार बार नहीं आती है, ये बहुत अच्छी पोस्ट है। ठीक है, इसके लिए मेहनत करिए, जुट जाइए, लग जाइए, लगन के साथ थोड़ा सीने में ना आग रखो। ठीक है, और बाकी हम बातें अगले वीडियोस में भी करेंगे, स्ट्रैटेजी के बारे में बात करेंगे, इस महीने में हमको कैसे क्या करना है, हमको आगे क्या चलना है, कैसे। थोड़ा बहुत मैंने आइडिया आपको 25 दिन का जुगाड़ एक मतलब एक रफ लैंग्वेज में इसलिए बताया ताकि आप टाइम वेस्ट ना करो, अपना टाइम वेस्ट मत करना। ये 25 दिन जो बचे हैं इस महीने के भी उसको यूज़ ले लेना, पूरी तरीके से यूज़ ले लेना उसको। जो ईजी सब्जेक्ट लगता है उसको उठा लो, उठा लो, शुरुआत कर दो। जितना जल्दी शुरुआत करोगे उतना जल्दी, उतना ही ज़्यादा स्ट्रेस से रिलीफ हो जाओगे और फ्री माइंड होके पढ़ो, मस्त रह के, खुश रह के पढ़ो। बाकी कोई डाउट आई है, आप आती है तो आप कमेंट में मुझसे पूछिए, मैं आपको जवाब देने की पूरी कोशिश करूँगा। ठीक है, बाकी संदीप सर, भरत सर और, अ, पंकज सर आपके लिए पूरा अच्छा कंटेंट ला रहे हैं, आपको गाइडेंस दे रहे हैं, गाइडेंस में रहिए। ठीक है, और खुश रहिए, मस्त रहिए, और मैं दोबारा वापस आपसे जल्द, ठीक है, इस खबर को एंजॉय करिए, मेहनत करिए, स्ट्रैटेजी बनाइए, पेपर पे लिखिए क्या करना है आने वाले 25, ठीक है, लगे रहिए, रुकना नहीं है। Thank you, good night.